Hello friends, welcome to my channel. besan ki chakki हो या मोहनथाल, दोनों ही सबको बहुत पसंद होता है। आज हम बनाएंगे besan ki chakki जिसमें टेस्ट आपको एकदम मोहनथाल जैसा आने वाला है। बनाने में बहुत आसान है, बहुत ही इजी मेथड के साथ इसे हम बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने दो कप बेसन लिया है जिसे मैंने एक बार छान लिया है। मेज़रमेंट के लिए आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए, फिर उसी से ही सारा मेज़रमेंट ले लीजिए। यहाँ पर बेसन मैंने फ़ाइन वाला ही लिया है। तो गैस का फ्लेम हम ऑन करेंगे, उसके ऊपर हम एक कढ़ाई रख देंगे और ये बेसन उसमें डाल देंगे। अभी हमें घी नहीं डाला है, ऐसे ही बेसन को हम एक दो मिनट के लिए ड्राई रोस्ट करेंगे, उसके बाद इसमें घी ऐड करेंगे। फ्लेम हमें एकदम लो रखनी है और लो फ्लेम पे ही हमें बेसन को एक दो मिनट के लिए भूनना है। दो मिनट तक इसे ऐसे ही लगातार चलाते हुए भून लिया है। अभी इसमें हम घी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन चौथाई कप घी लिया है। दो कप बेसन के लिए तीन चौथाई कप घी एकदम इनफ है। एक टेबलस्पून घी मैंने अभी बचा लिया है। पहले हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे, बाद में हम बाकी का बचा हुआ घी भी यहाँ पे ऐड कर देंगे। अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। हमें अभी बेसन की अच्छे से भुनाई करनी है। फ्लेम मैंने यहाँ लो रखी है। लो फ्लेम पे ही हम सारी प्रोसेस करेंगे जिससे कि हमारी चक्की का टेस्ट अच्छा आए। अगर आप मेज़रमेंट कटोरी से ले रहे हैं तो कटोरी से ही नाप के आप इसमें तीन चौथाई कटोरी यहाँ पे घी ऐड कर दीजिए। तो अभी जो हमने घी बचाया था वो भी हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो टोटल दो कप बेसन के लिए तीन चौथाई कप घी हमने यहाँ पे काम में लिया है। अच्छे से इसे मिला लेंगे और अब इसे हम भूनते जाएंगे। पाँच से छः मिनट हो गए हैं मुझे बेसन को भूनते हुए। अभी आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है। तो इसे हम ऐसे ही भूनते जाएंगे। अभी हमें यहाँ पे इसकी और भुनाई करनी है। फ्लेम मैंने यहाँ पे लो ही रखी है। सात से आठ मिनट बाद अभी आप देख सकते हैं बेसन का कलर कितना चेंज हो गया है। यहाँ पर मैंने एक तिहाई कप दूध लिया है। दूध नॉर्मल टेम्परेचर पर है। इसे हम थोड़ा-थोड़ा करके इसमें डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। दूध में मैंने कुछ केसर के धागे डाल दिए थे, डालना ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह तीन बार में करके मैंने ये एक तिहाई कप दूध पूरा इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे।
जो दूध हमने डाला है वो बेसन एब्जॉर्ब कर लेगा और मिक्सचर हमारा फिर से ड्राई हो जाएगा। इसे हम कंटिन्यूसली ऐसे ही तीन चार मिनट के लिए चलाते हुए और भून लेंगे। अगर आपने इससे पहले कभी ऐसे दूध डाल के चक्की नहीं बनाई है तो एक बार आप इसे इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिए। इससे ये चक्की आपकी कई दिनों तक सॉफ्ट बनी रहेगी, साथ ही टेस्ट भी इसका काफ़ी बढ़ जाएगा, टेस्ट एकदम मोहनथाल जैसा आएगा। तो यहाँ पर हमने इसे मिक्स कर लिया है। बेसन में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, बेसन अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। मीनवाइल हम इसके लिए चाशनी बना के तैयार कर लेते हैं। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद भी आप इसे एक दो मिनट के लिए ऐसे ही कंटिन्यूसली चलाते रहिए, क्योंकि अभी कढ़ाई बहुत गर्म है। इसे आप ऐसे ही छोड़ देंगे तो बेसन नीचे से जल जाएगा, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। चाशनी बनाने के लिए हम यहाँ एक पतीले में एक कप चीनी डालेंगे। दो कप हमने बेसन लिया है, इसलिए मैं यहाँ एक कप चीनी ले रही हूँ। साथ ही तीन चौथाई कप हम इसमें पानी डाल देंगे। दोनों को अच्छे से मिला लेंगे और इसमें अब हम एक बॉईल आने देंगे। मैंने यहाँ दो कप बेसन के लिए एक कप चीनी ली है। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप चीनी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। चाशनी में बॉईल आना स्टार्ट हो गया है। थोड़ा सा मैंने इसमें इलायची पाउडर डाला है और एक पिंच मैं यहाँ पे तंदूरी फूड कलर ऐड कर रही हूँ। ये डालना ऑप्शनल है। फिर से हम इसे मिला लेंगे और अभी हम चाशनी को पाँच से छः मिनट के लिए पकने देंगे या जब तक कि इसमें एक तार बनने ना लग जाए। पाँच छः मिनट हो चुके हैं चाशनी को पकते हुए। चेक कर लेते हैं। चाशनी चिपचिपी हो गई है, तार भी हल्का बनना स्टार्ट हो गया है। एक आध मिनट के लिए हम इसे और पका लेंगे और फिर से हम इसे चेक करेंगे। तो अभी अब हम फिर से चाशनी को एक बार चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं तार बनना स्टार्ट हो गया है। हमें ऐसी ही चाशनी चाहिए। गैस का फ्लेम अब हम बंद कर देते हैं। फिर से हम हमारे बेसन वाले मिक्सचर पे आ गए हैं। ये हल्का ठंडा हो गया है। गैस का फ्लेम हमें बंद ही रखनी है। चाशनी हमारी तेज गर्म है तो इसे अब हम यहाँ पे डाल देंगे और दोनों को आपस में अच्छे से मिला लेंगे। दोनों में से कोई एक चीज़ हमें गर्म रखनी है और इसे अच्छे से मिलाना है। गैस का फ्लेम हमें बंद ही रखना है। कुछ देर बाद आप देखेंगे कि बेसन अपना तला छोड़ना स्टार्ट कर देगा और ये मिक्सचर एक साथ बनने लग जाएगा। अगर आपको लगे कि आपकी चाशनी एक तार की नहीं बनी हो, यहाँ पे अगर आपको मिक्सचर पतला लग रहा हो तो इस स्टेज पे आप गैस की फ्लेम ऑन कर सकते हैं और इसे एक दो मिनट के लिए पका लीजिए। तो आप देख सकते हैं मिक्सचर ने अपना पूरा तला छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। ये डो की फॉर्म में बनने लग गया है।
तो यहाँ पर अब इसे हम ग्रीस की हुई प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो यहाँ मैंने ये प्लेट ली है, प्लेट में मैंने थोड़ा सा घी लगा दिया है। सारा मिक्सचर हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और इसे अच्छे से प्लेट के ऊपर हम फैला लेंगे। प्लेट या ट्रे में हम इसे इवनली फैला लेंगे। स्पैचुला से ऊपर की सरफेस को हम स्मूथ कर लेंगे। तो यहाँ ये सरफेस एकदम स्मूथ हो रही है। हल्का सा एक बार हम इसे टैप भी कर लेंगे। अब इसके ऊपर हम कटे हुए नट्स डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने काजू बादाम पिस्ता को चॉप किया है। आपको जो नट्स पसंद हो वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। नट्स डाल के अब हम स्पैचुला से फिर से हल्का सा प्रेस कर देंगे, जिससे कि ये चक्की के ऊपर सेट हो जाए। अब हम इसे ऐसे ही नॉर्मल टेम्परेचर पर तीन से चार घंटे के लिए छोड़ देंगे, जिससे कि ये सेट हो जाए। आधा घंटा बाद चक्की हमारी हल्की सेट हो गई है। तो एक बार हम नाइफ से इस पर कट मार्क लगा देते हैं, जिससे कि बाद में हम इजीली इसे निकाल सकेंगे। तो इस तरह आपको चक्की कितनी बड़ी या छोटी साइज़ में चाहिए उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे मार्क कर सकते हैं। अभी इसे ऐसे ही हम तीन घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर छोड़ देंगे, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाए। तीन घंटे बाद चक्की हमारी सेट हो गई है। चलिए इसके पीसेस को हम निकाल लेंगे। तो इस मेज़रमेंट से और इस मेथड से आप भी एक बार ये चक्की की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। कई दिनों तक ये सॉफ्ट बनी रहती है, ऊपर से ड्राई बिल्कुल नहीं होती है, खाने में बहुत टेस्टी लगती है। बनाने में तो आप देख ही चुके हैं, बहुत आसान है। तो इसे एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइए। सारे पीसेस को हम ऐसे ही निकाल लेंगे। पास से आप देख सकते हैं besan ki chakki रेडी है खाने के लिए और ये बहुत टेस्टी बनी है। आप देख सकते हैं इसका कलर और टेक्सचर। तो एक बार आप इसे इस तरह ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।